स्वास फूलना या दम भरना जिसको बोला जाता है थोड़ा चलने पर स्वास फूल जा रही है थोड़ी सीड़ी चडली स्वास फूल जा रही है एक दम से थोड़ा जादा बोलने की कोशिस करी गई उसमें भी आपको हाफनी आना चालू हो जा रही है तो फिर ये क्यों हो र सबसे पहरा कारण हो सकता है फैंफडे क्योंकि फैंफडों में अगर कोई दिक्कत होगी तो स्वांस का काम भरने छोड़ने का काम तो फैंफडों का ही है तो अगर फैंफडों में कोई दिक्कत होगी तो स्वांस पूलेगी दूसरे नंबर पर जो दिक्कत आती है वो है पेट पेट की वज़े से भी स्वास पूलती है कभी-कभी तो पेट क्यों बज़े है यह देखेंगे तीसरी नंबर का कारण जो होता है वो होता है हर्ट कि अगर हर्ट में कोई प्राब्लम है तब भी स्वास पूलती है जैसे कहा जाता है जब L, V, E, F हर्ट थोड़ा कम काम कर रहा है ऐसे समय में थोड़ा काम करने पर भी एक डम से दम उखड़ जाता है और चौथा जो कारण होता है वो होता है कमजोरी अगर सरीर कमजोर है ऐसे केस में भी स्वास भरना चालू हो जाती है अब ये जो चार कारण है इन चार कारणों की बज़े से स्वास पूल रही है अब हम चाहें कि कोई एक इलाज हमको इस सास को फूलने से राहत दिला दे ऐसा possible नहीं है एक सास पूलने का और कारण होता है कि ये चारों ही मिल जाते हैं जिस कारण में वो कारण है वजन का बढ़ना तो वजन बढ़ना या फिर जिसको ओबेसिटी बोला जा सकता है कि अगर कोई बहुत ओबीज है साथ में थोड़ी कमजोरी है अंदर से तो फिर आपके फैफरों पर भी जोर पड़ना है पेट पर भी जोर पड़ना है थोड़ा जोर हर्ट पर भी आता है ओबेसिटी के केस में और अगर ओबेसिटी जादा है खाना पीना पूरा खाया जा रहा है व्यायाम कम किया जा रहा है तो सरीर धीरे-धीरे करके कमजोर भी होता है और फिर सीडी चड़ने में, थोड़ा चलने फिरने में या थोड़ा सा भारी काम करने में स्वास भरना चानू हो जाता है तो ये सारे कारण हैं स्वास भरने के हम देखेंगे कि इन सारे कारणों को किस तरीके से खत्म किया जा सकता है और किस कारण की वजway से क्यों सांस भर रही है वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताके हम ये सारी चीज़े प्रपर तरीके से समझ जाएं और जिन लोगों की स्वांस भर रही है पेट फूलने की बज़े से लिवर में गरबड़ी है उसकी बज़े से या फिर अगर फैंफडों में कोई प्रॉब्लम आ गई है या फिर नेजल चौकेग हो गया है या फिर हर्ट का कमजोर होना कोई रीजन है या फिर कमजोरी का प्राचन अगर सही नहीं हो इस वज़े से कमजोरी आती है तो सांस भरना चालू हो जाता है हम वीडियो में सबसे पहले देखें कि फैफडों की कमजोरी की वज़े से यदि सांस भरती है तो उसमें क्या होगा जैसे अलर्जिक राइनाइटिस है जैसे ही धोल मिटी में लेकिन अलर्जिक अस्थमा कहा जाता है क्योंकि अलर्जी यहाँ है प्रॉबलम यहां से हो रही है सांस भर रही है फैफड़े लगवग लगवग ठीक होते हैं जब भी अलर्जन की कॉंटेक्ट में आएगा इंसान तब फिर ये वाली सांस भरना चालू होगी क्योंकि फैफ फैफड़े अगर allergic bronchitis है और bronchitis जो है वो क्या है allergic अगर है allergy की वज़े से कोई allergen धूल, मिटी, धुआ या फिर कोई specific fragrance या फिर पुरानी किताबों की या पुराने कपड़ों की धूल या पुराना कपड़ा कोई ऐसे करके सूम दिया तो उसकी वज़े से एकदम दम उखड़ना चालू हो जाता है अगर ऐसा है तो फैफड़ों की या फिर स्वसंतंत्र की hypersensitivity बोला जा सकता है ने इसको स्वसंतंत रखी क्योंकि फैफड़ों की इसने नहीं बोल सकते के ये जो है ये तो नाक हो गई ये ट्रैकिया हो गई और ट्रैकिया के बार इस तरीके से ये ऐसे करके फैफड़े होते हैं एसे करके, अब यह जो फैफडे हैं, इन फैफड़ों में अगर मांलो कोई दिक्त नहीं है, किवल नाक ही अगर सही तरीके से खुली हुई नहीं है, उसकी वज़े से दिक्त आ रही है, तो यहां से ही सांस नहीं जा पा रही है, तो फिर सांस तो फूलेगी भरेगी, थी क्योंकि oxygen की डिमांड पूरी नहीं हो पा रही तो कभी-कभी नेजल चौकेश की वज़े से भी सांस बरना चालू हो जाती है इसलिए फैफरों की बजाए इसको स्वसंतंत्र की कमजोरी लिखा जा सकता है जाना जा सकता है समझा जा सकता है दूसरा होता है पेट यह है यह फैफरों के नीचे डायफराम इस तरीके से और इस डायफराम के नीचे यहां ऐसे करके यह जो जा रहा है आहर नाल और यहां ऐसे करके बनता है आमासा है और इधर ऐसे करके रहता है लिवर यह तो जो अब लिवर में मालो फैटी लिवर हो रहा है यहां कैस्ट्राइटिस हो रही है पेट में गैस बन रही है पेट की गैस जो है डाइफराम को उपर की तरफ ऐसे करके दबाव मारेगी उपर और ये जैसे जैसे फैफरी दबते जाएंगे तो इनमें सास जादा नहीं भर पाएगी जिसकी बज़े से आपकी दम उखड़ना चालू हो जाती है तो कहा हुए है पेट निकला हुआ है तो आगे की तरफ तो निकलाई है उपर की तरफ भी प्रेसर डाल रहा है अगर उपर की तरफ प्रेसर डालेगा तो फैफड़े कंप्रोमाइज रहेंगे दबे हुए रहेंगे जिसकी वज़े से स्वास भरना चालू हो जाती है दम भरना चा अगर हर्ट ने पूरे सरीर में खोन की चाल को पूरे तरीके से नहीं पहुचा पाया तो ऑक्सीजन फैफटों से खोब अच्छे मात्रा में आ गया फैफटे बिलकुल बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं पेट भी बिलकुल नरम है रुई की तरह मुलाइम हैं लेकिन अगर ह हर्ट में किसी बज़े से कोई कारण बन गया हर्ट कमजोर हो गया और कमजोर हर्ट की बज़े से हर्ट पूरे सरीर में खून की चाल ही नहीं बना पा रहा है तो खून में खूब ऑक्सिजन बना रहे लेकिन अगर हर्ट के साथ वो ऑक्सिजन पूरे सेल तक नहीं पहुंच प थो इसलिए जिनको सांस भरती है चलने में वो हो सकता है पेट की फो अगर सुसं तंत्र की नहीं है पेट की प्रोभलम है तो फिर जादा टेंशन वाली बात नहीं है लेकिन पेट की प्रोभ्लम अकेले स्व 통al भारी पन नहीं कराती है पेट अकर गरवड रहेगा, आज आ जाता है, पेट गरवड है तो सब गरवड है और सब गरवड है तो आज नहीं, तो कल बड़ा लुक्सान हो जाएगा इसने इसको बहुत लाइटली नहीं लेना है ये छोटा सत्रू जरूर माना जा सकता है लेकिन कभी-कभी सत्र को कमजोर मान लेना सबसे बड़ी भूल माना जाता है इसलिए कमजोर नहीं मानना है अब देते हैं हर्ट अगर स्वास आपकी भर रही है चलने में दिक्कत आ रही है थोड़ा काम करते हैं एक दम आपको ऐसा लग रहा है कि चक्कर जैसा आ रहा है तो आप एक बार अपने हर्ट के प्रोफाइल में बहुत जादा कुछ नहीं कराना चाहते हैं तो आप एक बार ऑक्सिजन सेचुरेशन पल्स ऑक्सिमेटर से चेक करा लिजे और दूसरा एक ECG और एक ECO जरूर करा लिजे 2D ECO और ECG अगर ये हो जाएगा इससे अपने को पता लग जाता है कि हर्ट की ejection fraction capacity कितनी है left ventricle जो हर्ट का होता है वो किस तरीके से खूल की चाल को बना पा रहा है सरीर में अगर इसमें कोई दिक्कत आए तो accordingly प्लान किया जाए और अगर ये ठीक है तो ये मान लिजे के सब कुछ ठीक ठाकी है फिर अपने को इन सब चीड़ों पर फोकस करना है इन तीरों के अलाबा एक होता है कमजोरी सरीर अगर कमजोर पड़ा हुआ है बाकी सब कुछ ठीक है लेकिन सरीर कमजोर है थोड़ा चलेंगे, थोड़ा काम करेंगे जैसे मान लो सब कुछ ठीक ठा लेकिन किसी को टाइफाइड का बुखार हो गया अब टाइफाइड के बुखार के बाद 15 दिन के बाद कोई उठा तो उसको चक्कर आ रहे हैं बेचे नहीं हो रहे हैं घबराट हो रहे हैं तोड़ा काम करने में उसकी सास फूल जा रहे हैं तो वो कारण कमजोरी भी एक कारण सास फूलने का हो सकता है और इन सब को मिला करके अगर वजन जादा है तो निश्यत ही जादा वजन जो है ना कहा जाता है उबेसिटी अपने आप में कोई बिमारी नहीं है लेकिन उबेसिटी सब बिमारियों के लिए घर के जैसा है कि सारी बिमारियां उबीज सरीर में कुछ भी आके रहेगा उबेसिटी को कहीं कुछ करने के आवश्यक्ता ही नहीं है तो उबेसिटी सारी बिमारियों के लिए एक favorable condition होती है अगर सरीर उबीज है तो उबेसिटी को दूर करने का सबसे पहले काम किया जाना चाहिए सामाने तोर पर आजकर लोग कहते हैं कि उबेसिटी एक बिमारी है उबेसिटी कोई बिमारी नहीं है लेकिन उबेसिटी एक favorable condition है बिमारियों के लिए अगर आपका वजन जादा होगा निश्यती आपके सरीर की शमताय आज नहीं तो कल कमजोर पड़ जाएगी और जिस समय शमताय कमजोर पड़ जाएगी उस समय आपके सरीर में रोग पैदा होना चालू हो जाएगे इसलिए आपको वजन को कम करने की भी आवश्यक्ता है अगर आपको ये पूरा समझ में आया है तो हम देखें कि किस तरीके से इनके कारण अगर आपन समझ लेंगे कि ये कारण है या ये कारण है या फिर ये कारण है या फिर ये सब मिलकर के कारण है तो फिर यहां हम स्वास के फूलने का accordingly प्लान करेंगे स्वास फूलना फिर अब देखेंगे इसका treatment कैसे कर सकते हो तो treatment करने के लिए फैफरों को मजबूत करना, नाग को खुला रखना, स्वास नली बिल्कुल मजबूत रहनी चाहिए फैफरों में अच्छी मात्रा में खूब oxygen जाए इसके लिए बरानायाम का अभ्यास तो फैफरों के लिए क्या कर सकते हैं, पेट के लिए क्या कर सकते हैं, हर्ट के लिए क्या कर सकते हैं और कमजोरी दूर करने के लिए क्या कर सकते हैं ये पूरा प्लान जो होगा ये वीडियो चुकी लंबा हो जाता है तो मैं पार्ट सेकेंड बना दूँगा पार्ट टू बना दूँगा उसमें स्पेसिफिक मैनेजमेंट सारी चीजों का आ जाएगा ठीक है वीडियो को अगर पसंद आये वीडियो तो जादा से जादा लोगों तक पहुंचाएं सुष्ट रहें सुरक्षित रहें धन्यवाद